हेलो दोस्तों, welcome to civil Mantraa, मैं हूं anupam. दोस्तों हम डिस्कस कर रहे हैं यूनिट थर्ड का Additive Manufacturing process, यानी हमारा जो यूनिट थर्ड है वो है Additive Manufacturing process. तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। बात करते हैं दोस्तों, पहला हमारा जो इंपॉर्टेंट हमारा जो टॉपिक है इसमें वो है vat polymerization process. यानी इस चैप्टर पे कई सारे पार्ट है, तो जो जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों उसको मैं आपको पढ़ाऊंगा ताकि, ताकि जो अब आप एग्जाम दें तो ये चीजें अक्सर पूछी जाती हैं। तो पहला हम जानते हैं कि हमारा vat polymerization होता क्या है, इसका प्रोसेस क्या होता है, एडवांटेज क्या है, Disadvantage क्या है, ये सारी चीजें एग्जाम में आती हैं। और बाय फिगर हम देखेंगे इसका वर्किंग प्रोसेस किस तरीके से हमारा एग्जाम में आ, मतलब ये प्रोसेस किस तरीके से हम इसमें मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि जो हमारा एएम मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है वो क्या है, एक लेयर वाइज किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए हम जो यूज करते हैं टेक्निक वो लेयर बाय लेयर बनता है। यानी हमारी पहले एक लेयर बनेगी, एक लेयर बन गया, फिर दूसरा लेयर बनेगा, फिर तीसरा लेयर बनेगा। इस तरीके से हम Additive Manufacturing में किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाते हैं, ठीक है। तो वही यहाँ हर एक जितनी भी Additive Manufacturing process है उसमें ये टेक्निक जरूर अपनाई गई होगी, ठीक है। तो vat polymerization में होता क्या है, इसमें कहता है जो हम ऑब्जेक्ट ले, ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए जिस मटेरियल का यूज करते हैं उसे हम कहते हैं use of wet liquid photopolymer resin. वह यानी एक तरीका का हमारा फोटोपॉलीमर रेजिन होता है, एक लिक्विड के फॉर्म में होता है, जिसको हमें क्या करना है, एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना है। अब ये क्या होता है, अब ये लिक्विड के फॉर्म में है, फिर इसको क्या करते हैं हम क्यूरिंग करते हैं। क्यूरिंग के लिए हम क्या करते हैं, यूवी लाइट का यूज करते हैं। अब जब हम यूवी लाइट का यूज करते हैं तो इसमें क्या होता है, लेयर बाय लेयर हमारा एलिमेंट क्या है, जो प्रोडक्ट हम बनाते हैं वो लेयर बाय लेयर बनता है। यानी पहली लेयर बनी, क्योर्ड हो गई, फिर दूसरी लेयर क्योर्ड हो गई, फिर तीसरी लेयर क्योर्ड हो गई, और ये क्या होता है डाउनवर्ड जाता रहता है और ये एक एक लेयर एक एक लेयर हमारी क्या होती है, तैयार होती रहती है। तो इस तरीके से हमारा ये फोटो जो vat photo polymer resin है वो काम करता है। इसमें मोस्टली तीन तरीके की टेक्निक जो है डिस्क्राइब की गई हैं। एक हमारा होता है स्टील्थोग्राफी, जैसे कि पहले मैंने इसका डिस्कस किया है कि स्टील्थोग्राफी क्या होता है। यह एक हमारा सेकंड प्रोसेस होता है डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग, जिसे called DLP, and continuous digital light processing CDLP। यानी ये तीन प्रोसेस हैं जो vat polymerization को क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं। इस तरीके से हम इस टेक्नोलॉजी के थ्रू किसी भी ऑब्जेक्ट को बना सकते हैं। ये हो गया vat polymerization का एक वर्क किस तरीके से दोस्तों वर्क करता है। अब देखते हैं इसमें इसका वर्किंग प्रोसेस किस तरीके से हमारा होता है। इसमें देखो दोस्तों, एक अपवर्ड में क्या होती है, एक लेजर लगा होता है। ये हमारा क्या है, लेजर है। लेजर का यूज क्या है, जो भी हमारा लिक्विड रेजिन है उसको क्या करेगा, क्योर्ड करने का काम हमारा क्या करता है, लेजर करता है। ये हमारा पूरा वैट होता है, एक कंटेनर होता है जिसमें एक हमारा एक तरीके से हमारा जो लिक्विड का रेजिन है वो वैट जो रेजिन है वो पूरा फिल होता है।
ये हमारा दिखा रहा है कि फोटो रेजिन का, और ये हमारा क्या है, क्यूरिंग को शो कर रहा है कि हमारा जो ऑब्जेक्ट किस तरीके से क्योर्ड हो रहा है। ये जो हमारी लेजर है, जो हमारी लेजर लाइट है, वो इस तरफ इस तरफ भी जाएगी और एक बार इस तरफ जाती है। यानी एक तरीके के जो भी हमारा एलिमेंट दिखाया गया है, ये एक तरीके कटिंग का काम करता है। इस तरीके से लेजर कट हुआ, इस तरीके से लेजर कट होगा, इस तरीके से लेजर कट होगा, यानी ये left right left right continue move करता रहता है। ये हमारा होता है जो शो कर रहा है कि हमारा जो ऑब्जेक्ट जब लेयर वाइज लेयर बनेगा तो ये क्या होता है, डाउनवर्ड कंटिन्यू आता रहता है। सपोज that अभी हमारा स्टार्टिंग का पॉइंट है, ये क्या है, प्लेटफॉर्म है, वाई प्लेटफॉर्म है, जहां भी हम इस मटेरियल को क्या करते हैं, बनाते हैं। फिर इसके बाद क्या करते हैं, सॉलिडिफाई करने के बाद इस मटेरियल को हम निकाल लेते हैं, जो हमारा ऑब्जेक्ट बन चुका होता है। अब ये देखो वर्किंग प्रोसेस इसका दोस्तों किस तरीके से होता है। सपोज that हमारा ये फर्स्ट लेयर हुई, पहली क्या हुई, फर्स्ट लेयर तैयार हुआ। अब जब ये फर्स्ट लेयर इस तरीके से तैयार होगा तो ये लेजर क्या है, इस तरीके से ऐसे ऐसे मूव करेगा, यहां गई, ठीक है। अब यहाँ लिक्विड रेजिन तो कंटिन्यू है, उसको क्या कर रहा है, ये लेजर क्या कर रहा है, कंटिन्यू क्योर्ड करते जा रहा है, ठीक है, ये हो गया। फिर जब सेकंड लेयर बनेगा तो फिर ये क्या करेगा, एक लेयर बनाएगा इस तरीके से, फिर ये इस तरफ मूव करेगा, फिर ये यानी ये जो लेजर है वो इस तरीके से एक, इस, एक बार इस तरीके से मूव करती है लेफ्ट, एक बार इस तरीके से राइट मूव करती है, और ये कंटिन्यू हमारा मटेरियल जो है एक तरीके से layer wise layer, layer wise layer बनता जाता है। जैसे कि हमें यहाँ क्या है, कोई मटेरियल नहीं चाहिए तो क्या यहाँ लेजर पड़ेगी, फिर यहाँ पे एक मॉडलिंग के द्वारा हम डिसाइड कर देते हैं कि हमें कहाँ लेजर को क्योर्ड करना है और कहाँ मटेरियल को हमारे बनाना है, तो फिर यहाँ नहीं पड़ेगा, फिर यहाँ पड़ेगा। यानी इस तरीके से हम जिस भी स्ट्रक्चर को बनाना चाहें उस लेजर के द्वारा, उस फोटो पॉलीमर रेजिन के द्वारा, लिक्विड फोटो पॉलीमर रेजिन के द्वारा बना सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों मेन हमारा कॉन्सेप्ट होता है vat photo polymerization का प्रोसेस का। अब जैसे इसमें हम लिखा है कि फोटो पॉलीमर का, तो हमारा जो vat photo polymerization होता है इसमें मोस्टली पॉलीमर का ही यूज करते हैं। किसका? पॉलीमर का यूज करते हैं, जो एक तरीके का हमारा रेजिन के फॉर्म में होता है, उस लिक्विड, लिक्विड रेजिन के फॉर्म में होता है, जिसको हम क्या करते हैं, सॉलिडिफाई करते हैं लेजर के थ्रू और एक हमारा ऑब्जेक्ट के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये होगा मेन कॉन्सेप्ट हो गया कि हमारा vat photo polymerization किस तरीके से वर्क करता है। अब इसके एडवांटेज के बारे में बात करते हैं और इसके Disadvantage के बारे में बात करते हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है बार बार, अगर आप चैनल को आप अच्छा लग रहा है, वीडियो समझ में आ रहा है, प्लीज दोस्तों चैनल को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। अब एडवांटेज की बात, बात करते हैं कि इसमें हाई एक्यूरेसी हमें मिलती है, यानी जो मटेरियल को हम बनाते हैं वो हाई एक्यूरेट होता है। जिस तरीके से हमें डिजाइनिंग चाहिए, जिस तरीके से हमें उसकी डायमेंशन चाहिए, वो हमें एग्जैक्ट मिल जाती है, क्योंकि हमारा क्या है, फुल ऑफ फोटो रेजिन है, वेट लिक्विड हमारा रेजिन है, जहां पे हमें लेजर क्योर्ड करनी है, जिस तरह से हमें डिजाइन करना है, वो डिजाइन हमें एक्यूरेट बनती रहती है। ये तीनों एक्सिस पे घूम सकता है, जैसे मैंने बताया left right and Z axis पे।
गुड फिनिशिंग, इसमें फिनिशिंग हमारी अच्छी होती है। जो थोड़ी थोड़ी फिनिशिंग अगर नहीं होती है तो उसको बाद में क्या करते हैं, फिनिशिंग कर लेते हैं। फिलहाल जो इसमें जो हमारा प्रोसेस होता है पूरा फिनिशिंग तैयार होता है, बिल्कुल एक्यूरेट प्रोसेस तैयार होता है। यानी अगर आपने देखा होगा थ्री डी ऑब्जेक्ट के ऊपर, जैसे मैं एक आप एग्जांपल ले लूं, जैसे ये थ्री डी ऑब्जेक्ट के ऊपर एक डिजाइन कटी हुई है या फिर ये हमारा लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको अगर हमें लिखना है तो इसको भी हम लेजर के थ्रू एक तरीके से लिख सकते हैं। स्टैंप जैसे इसमें लगा हुआ है उसको भी हम क्या लेजर के थ्रू एक ये डिजाइन बनी हुई है जो हमारी दिखा रही है एक कर्व टाइप में, स्ट्रेट लाइन में, तो ये सब सारी चीजें डिजाइन है वो बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से हमारी इसमें बन जाती है, फिनिशिंग हमें अच्छा मिलता है। अब कह रहे हैं रिलेटिवली क्विक प्रोसेस, ये हमारा जो प्रोसेस है बहुत ही जल्दी होने वाला प्रोसेस है, यानी हमें टाइम बहुत ज्यादा कम लगता है इस प्रोसेस में, कोई भी हमें ऑब्जेक्ट अगर बनाना है तो। लार्ज बिल्ड एरिया, हाँ अगर हमें काफी, जो मटेरियल है काफी एरिया से बनाने हैं, काफी लंबे बनाने हैं, तो उसी हिसाब से हम कंटेनर रखते हैं, लेजर की एक्यूरेसी रखते हैं और हमारा मटेरियल क्या है कंटिन्यू बन जाता है। तो ये दोस्तों कुछ एडवांटेज थे जो vat polymerization को, फोटो पॉलीमराइजेशन को डिफाइन करते हैं। अब बात करते हैं इसके Disadvantage के बारे में। रिलेटिवली एक्सपेंसिव, ये इसमें हम लेजर का यूज करते हैं तो इस पे एक्सपेंसिव हमारा मटेरियल होता है। जो हम इसमें वैट का यूज करते हैं फोटो पॉलीमराइजेशन के लिए, मटेरियल का वो भी हमारा महंगा होता है, तो ये हमारा एक तरीके से एक्सपेंसिव प्रोसेस माना जाता है। अब कह रहा है कि लेंदी पोस्ट प्रोसेसिंग टाइम, हाँ एक हमारा प्रोसेस होता है लेंदी पोस्ट प्रोसेसिंग टाइम का मतलब क्या है, कभी कभी क्या है ये क्योर्ड नहीं हो पाता ठीक से, कुछ मटेरियल सपोज कोई पार्ट अगर नहीं क्योर्ड हो पाया तो जब क्योर्ड कोई पार्ट नहीं हो पाता तो वो एक तरीके से हमारा ग्रीन शो करता है, उसको हम इंडिकेशन करते हैं ग्रीन से, तो उसको हमें अगेन क्या करना पड़ता है, क्यूरिंग के लिए पोस्ट ओवन का यूज करना पड़ता है, क्यूरिंग ओवन का यूज करना पड़ता है, जिसको हम प्रोसेस कहते हैं पोस्ट प्रोसेसिंग। तो इसमें हमारा क्या होता है, पोस्ट प्रोसेसिंग का टाइम लगता है, जिसे हमें क्या करना है, री क्योर्ड करना पड़ता है। तो ये टाइमिंग हमारा थोड़ा लेंदी हो जाता है क्योंकि हमें अगेन क्या करना पड़ता है, उसको क्योर्ड करना पड़ता है। Limited to the photo resin material, हाँ यही मैं कह रहा था, जो हमारा मटेरियल होता है कि फोटो जो रेजिन है वो हमारा मटेरियल क्या लिमिटेड है, तो ये थोड़ा कॉस्टली भी होता है, तो इस तरीके से हमें थोड़ा ये हमारा Disadvantage है इसके। Can still be affected by the UV light after print, हाँ कभी कभी क्या है हमारे जो यूवी लाइट पड़ रही है जो अभी हम क्यूरिंग के लिए यूज कर रहे हैं, तो ये इफेक्ट भी डालती है इस मटेरियल के ऊपर कि हमारा मटेरियल किस तरीके से अफेक्टेड भी बन सकता है। तो ये दोस्तों हुआ हमारा मेन पहला टॉपिक कि हमारा फोटो जो हमारा वैट है फोटो पॉलीमराइजेशन किस तरीके से हुआ करता है। तो thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज दोस्तों चैनल को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।